हाँ जी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sky chemistry classes में। और आज की क्लास में अपन देखने वाले हैं फिनोल के रासायनिक गुणधर्म, chemical properties of phenol A R O H. कई टाइप की रिएक्शन देता है फिनोल, उसके अंदर कुछ है फिनोलिक समूह की अभिक्रियाएं, कुछ है बेंजीन रिंग से संबंधित अभिक्रियाएं, क्योंकि अपना फिनोल होता है ये, ये फिनोल है, तो कुछ रिएक्शन होगी इस OH समूह के कारण, कुछ रिएक्शन होंगी वो रिंग के कारण, और तीसरे टाइप की होंगी संघनन अभिक्रियाएं जिनके अंदर छोटे मॉलिक्यूल्स का निष्कासन होगा। जब फिनोल के अणु रिएक्शन करो या फिनोल किसी दूसरे मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन करता है तो कुछ छोटे मॉलिक्यूल्स का निष्कासन होता है, तो वो तीसरे टाइप की और रिएक्शन होगी, वो सी टाइप की होंगी, वो कहलाएंगी संघनन अभिक्रियाएं। संघनन अभिक्रियाएं वो होती हैं जिनमें छोटे अणुओं का निष्कासन होता है। पहले अपन बात करने वाले हैं फिनोलिक समूह की अभिक्रिया। अब फिनोलिक समूह को अपन दर्शाते टाइम इस तरीके से दर्शाते हैं, ये कहलाता है फिनोलिक समूह। यानी ये पार्ट जो देख रहे हो वो तो रिंग से जुड़ा हुआ है, एक तरफ डबल बॉन्ड एक तरफ सिंगल बॉन्ड। देखो ये रहा, एक तरफ डबल बॉन्ड एक तरफ सिंगल बॉन्ड और उससे OH। इस समूह को कहते हैं फिनोलिक समूह। और इस फिनोलिक समूह से संबंधित अभिक्रियाएं आज देखने वाले हैं अपन। और इसमें देखने वाले हैं पहले एसिडिक नेचर। अब फिनोल अम्लीय प्रकृति का यानी एक दुर्बल अम्ल की तरह व्यवहार करता है, वीक एसिड। कौन? फिनोल। अब वीक एसिड है, इसका मतलब कौन सा आयन देगा? फिनोल H प्लस आयन देता है कहीं ना कहीं, इसलिए वो क्या है, आसानी से नहीं देता है लेकिन दे देता है। तो ये वीक एसिड है और इसकी फिनोल की अपन अम्लीय प्रकृति की यहाँ चर्चा करने वाले हैं। अब देखो फिनोल को सोडियम, पोटेशियम जैसी एक्टिव मेटल्स के साथ, सक्रिय धातुओं के साथ जब फिनोल की रिएक्शन करवाएंगे, ये एक्टिव मेटल्स हैं, सक्रिय धातुओं से अभिक्रिया, तो देखो फिनोल ये होता है अपना alternate single bond double bond benzene ring में और बेंजीन वलय पर OH। इसकी रिएक्शन करवाने वाले हैं अपन सोडियम के साथ, या फिर करवा सकते हो किसके साथ, पोटेशियम के साथ।
अब सोडियम और पोटेशियम क्या करेगा यहाँ, सोडियम और पोटेशियम आप जानते हो, यहाँ यदि सोडियम के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो सोडियम के वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं टू एट वन। ये अपने वैलेंस सेल के अंदर जो बाहर वाला सेल है उसको कहते हैं वैलेंस सेल, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकालता है, कन्वर्ट हो जाता है एन ए प्लस में और इलेक्ट्रॉन का निष्कासन निकल गया। अब ये इलेक्ट्रॉन तो सोडियम ने दे दिया, इसलिए तो ये एक्टिव मेटल है। ऐसा ही पोटेशियम करता है के two eight eight one, K plus plus one electron. ये आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देती है, इसलिए एक्टिव मेटल्स हैं, सक्रिय धातुएं। देने के बाद ये इलेक्ट्रॉन कहीं खेत में चरने नहीं जाएगा, इसको कोई ना कोई ग्रहण करेगा। तो इधर देखो, इस बॉन्ड के अंदर पोलैरिटी है, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्युत ऋणता ज़्यादा है, हाइड्रोजन की कम है, तो इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कौन ले लेगी, ऑक्सीजन ले लेगी। तो ऑक्सीजन लेते ही ऑक्सीजन पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन देके जाएगा, इसके छीन लिए इलेक्ट्रॉन। इस बंध में दो इलेक्ट्रॉन लगे हुए हैं, एक हाइड्रोजन का और एक ऑक्सीजन का, दोनों किसने ले लिए, दोनों ले लिए ऑक्सीजन ने। तो ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ गया, नेगेटिव, और हाइड्रोजन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, यानी H plus मिल गया अपने को। अब H plus के पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो वो इलेक्ट्रॉन कौन दे देगा, ये फालतू का इलेक्ट्रॉन पड़ा है, सोडियम और पोटेशियम देंगे, ये H plus उस इलेक्ट्रॉन को लेकर के हाफ एच टू बना लेगा, यानी एक हाइड्रोजन परमाणु को अपन गैस के रूप में निकलेगा, इसलिए हाफ एच टू या सबको डबल कर देते हो एच टू मिल जाएगा अपने, हाफ एच टू। फिर ये ओ पी माइनस और ये सोडियम और पोटेशियम जो पॉजिटिव हैं, केटायन, सॉरी केटायन है, आयन है, धनायन, वो जुड़ जाएंगे, या तो सोडियम आ जाएगा या पोटेशियम। इसका नाम हो जाएगा सोडियम फिनोक्साइड या पोटेशियम फिनोक्साइड, ये बन जाएगा। सक्रिय धातुओं के साथ कौन सी गैस मिलती है अपने को, हाइड्रोजन गैस। और हाइड्रोजन गैस का मिलना यह साबित करता है कि फिनोल एसिडिक नेचर का होता है। पहले तो बात ये हुई। उसके बाद दूसरी रिएक्शन और है, फिनोल की रिएक्शन अपन करवा दें यदि NaOH के जलीय विलयन के साथ, NaOH के जलीय विलयन के साथ रिएक्शन करवा दो। आपको पता है क्षार OH माइनस आयन देता है और H plus को ले लेता है, तो ये H plus minus क्या हो गया, ये H plus और ये OH माइनस एच टू ओ, ये निकल गया। पीछे क्या बचा, O minus और ये Na plus, ये सोडियम फिनोक्साइड बन गया। यदि क्षार सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करके सोडियम फिनोक्साइड बनता है, सोडियम फिनोक्साइड, लवण और जल का बनना ये साबित करता है कि फिनोल की नेचर एसिडिक होती है। फिनोल को क्षार के साथ अभिकृत करने पर लवण और जल का बनना, क्योंकि अम्ल और क्षार, अम्ल यानी एसिड प्लस क्षार बेस रिएक्शन करके क्या करते हैं, रिएक्शन कर कर देते हैं अपने को लवण प्लस जल। तो यहाँ भी लवण और जल बन रहा है, इसका मतलब अपन ने क्षार लिया तो फिनोल एसिड है, उनकी रिएक्शन से सोडियम फिनोक्साइड साल्ट बन गया और साथ में वाटर भी प्राप्त होता है अपने को। इसके अलावा यदि अपन ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ रिएक्शन करवा दें किसकी, फिनोल की, तो अपने को देखो क्या बनता है, प्राप्त होता है। ये रहा अपना फिनोल, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ रिएक्शन करवा दें फिनोल की, तो ये तो रहा अपना फिनोल। इसकी रिएक्शन ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक लेते हैं, C S three M G B R ले लो, आर एम जी एक्स ले लो, ये क्या है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के अंदर एल्किल या एरिल समूह जो है वो ऋणावेशित होता है, इस पर पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव चार्ज जो है वो क्या करेगा, फिनोल में से H plus को निकाल लेगा। तो मैं यदि मेथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ रिएक्शन कराता हूँ तो ये H और ये सी एच थ्री क्या बना लेते हैं, सी एच फोर बना लेते हैं, मेथेन यानी हाइड्रोकार्बन। पीछे क्या बचता है, O माइनस और M G B R plus, ये बन जाता है। इनका निर्माण भी क्या साबित करता है, हाइड्रोकार्बन एल्केन का निर्माण यह साबित करता है कि H plus किसने दिया, फिनोल ने दिया, और जो H plus आयन देता है वो क्या है, H plus आयन देता है कौन, एसिड। इसका मतलब फिनोल क्या है, एसिड है, क्योंकि इसने ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ रिएक्शन से क्या बना लिए हैं, हाइड्रोकार्बन, और हाइड्रोकार्बन तब बने हैं जब ये सी एच थ्री के साथ ये H plus जुड़ के सी एच फोर बना ले, या आर के साथ H जुड़ के आर एच बना ले, तो आर एच भी क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन एल्केन ही होते हैं। तो ये रिएक्शन भी क्या साबित करती है कि फिनोल अम्लीय प्रकृति का होता है। अब फिनोल की अम्लीय प्रकृति के क्या कारण है वो देखते हैं अपन। फिनोल की अम्लीय प्रकृति के कारण, फिनोल की अम्लीय प्रकृति के कारण Reasons behind acidic nature of phenol, कि फिनोल अम्लीय प्रकृति का क्यों होता है। उसका पहला कारण है अनुनाद के कारण, अनुनाद के कारण, ड्यू टू Resonanace. अब देखो फिनोल है ये, ये है। अब देखो फिनोल जो है उसमें ये ऑक्सीजन पे उपस्थित लोन पेयर पाई बॉन्ड के साथ कॉन्जुगेशन में, यानी अल्टरनेट है। ये lone pair single bond double bond, यदि lone pair single bond double bond है तो ये कॉन्जुगेशन की स्थिति है, इसको कहते हैं संयुग्मन, यानी अल्टरनेट। ये double bond single bond double bond single bond double bond single bond, ये भी क्या है, कॉन्जुगेशन की स्थिति है, इसको संयुग्मन कहते हैं अपन। तो इस पाई बॉन्ड के साथ ये लोन पेयर क्या है, अनुनाद में है, तो इस लोन पेयर को यहाँ पाई बॉन्ड के रूप में भेज दो और इस पाई बॉन्ड को अगले कार्बन पे भेज दो। तो देखो क्या बना, ये बना ओ एच, ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, इधर से लोन पेयर गए, पहले साझे में नहीं थे अब साझे में लग गए, तो नुकसान हुआ ना। इस ऑक्सीजन के लोन पेयर पहले इस पे पड़े थे, अब साझे में लग गए यहाँ डबल बॉन्ड के रूप में, तो उस ऑक्सीजन को तो नुकसान हुआ कि घर में रखे हुए थी सामग्री पर अब किसी को दे दी तो नुकसान हुआ, तो पॉजिटिव। फिर इस पाई बॉन्ड को शिफ्ट कर दिया तो यहाँ नेगेटिव, ये डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड। फिर इस नेगेटिव चार्ज को यहाँ भेज दो और डबल बॉन्ड के रूप में डबल बॉन्ड को अगले कार्बन पे भेज दो। तो देखो negative double bond double bond, ये डबल बॉन्ड ओ पॉजिटिव और ये एच। फिर ये ऐसे ही प्रक्रम चलता रहेगा, नेगेटिव को डबल बॉन्ड के रूप में, डबल बॉन्ड को अगले कार्बन पे भेज दो, भेज दिया, सॉरी ये यहाँ इस जगह नहीं आएगा। फिर इसको यहाँ भेज दो और इसको वापस अपनी जगह भेज दो, ये यहाँ, ये यहाँ, ये ये बन गया फिनोल की अनुनादी संरचनाएं। तो ऑक्सीजन पर उपस्थित लोन पेयर फिनोल में ऑक्सीजन पर उपस्थित लोन पेयर वलय के पाई बंध के साथ संयुग्मन में होता है। परिणाम स्वरूप लोन पेयर वलय के साथ अनुनाद में चला जाता है, जिसके कारण फिनोल के OH समूह की ऑक्सीजन देखो धनावेशित हो गई है, ऑक्सीजन क्या हो गई है, धनावेशित हो गई है। और धनावेशित जब ऑक्सीजन हो जाएगी तो इस OH बंध के इलेक्ट्रॉन क्या करेगी, तुरंत ले लेगी, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज ऑक्सीजन पे आएगा तो ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, ये क्या करेगी, OH बंध के इलेक्ट्रॉन तुरंत ले लेगी और ये H प्लस के रूप में निकल जाएगा। तो अनुनाद के कारण इसकी एसिडिक नेचर होती है। तो देखो फिनोल में ऑक्सीजन परमाणु पर उपस्थित लोन पेयर बेंजीन वलय के बेंजीन वलय के पाई बंध के साथ अनुनाद में होता है। अनुनाद में चला जाता है ये लोन पेयर, जिसके कारण OH समूह की ऑक्सीजन धनावेशित हो जाती है तथा OH बंध की ध्रुवता बढ़ती है। अब OH बॉन्ड की पोलैरिटी बढ़ जाएगी क्योंकि इस पे पॉजिटिव आएगा तो इस बंध के इलेक्ट्रॉन ले लेगा कौन, ऑक्सीजन। OH बंध के इलेक्ट्रॉन लेगा और H प्लस को निकाल देगा। OH बंध की ध्रुवता बढ़ती है और OH बंध का विदलन आसानी से हो जाता है। OH बंध का विदलन आसानी से हो जाएगा और H प्लस मुक्त हो जाएगा। तो पहला कारण हो जाएगा ये कि फिनोल में ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है वो वलय के साथ पाई इलेक्ट्रॉनों के साथ कॉन्जुगेशन में है और अनुनाद में कॉन्जुगेशन के कारण, जिसके कारण ऑक्सीजन धनावेशित हो जाती है। और ऑक्सीजन जब धनावेशित होती है तो OH बॉन्ड की ध्रुवता पोलैरिटी बढ़ जाती है, क्योंकि ऑक्सीजन पे पॉजिटिव आ जाएगा, ऑक्सीजन पॉजिटिव आपको पता रखता नहीं है, तो OH बंध के इलेक्ट्रॉन लेकर के और H प्लस को सुगमता से क्या कर देता है, ये अलग कर देता है। तो ये तो हुआ पहला कारण, अनुनाद के कारण फिनोल एसिडिक नेचर दर्शाता है। अब देखो दूसरा रीजन देखते हैं अपन, फिनोल की अम्लीय प्रकृति का दूसरा क्या कारण है? तो OH समूह के कार्बन की संकरण अवस्था, OH समूह के कार्बन की संकरण अवस्था, hybridization state of carbon attached with OH। तो फिनोल का देखो ये OH समूह है, जिस कार्बन के साथ अटैच है वो है sp2 संकरित, और sp2 संकरित की विद्युत ऋणता क्या होती है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है, उच्च विद्युत ऋणता होती है। जब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इस OH बंद OH समूह जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है फिनोल के, उसकी विद्युत ऋणता उच्च होगी, तो ये क्या करेगा, ये कार्बन इस OH बंध के इलेक्ट्रॉनों को इधर खींचेगा अपनी तरफ, और जैसे ही खींचेगा तो ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन घनत्व में क्या आएगी, कमी आएगी। यानी ये इस ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉनों को ये कार्बन जो है इस ऑक्सीजन कार्बन बंध के इलेक्ट्रॉनों को ये कार्बन अपनी तरफ खींचेगा तो ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन घनत्व जो है वो उसमें क्या आएगी, कमी आएगी। और ऑक्सीजन पर जब कमी आएगी तो ऑक्सीजन इस बंध के इलेक्ट्रॉनों को लेने का प्रयास ज़्यादा करेगा, क्योंकि इसके पास कमी आएगी तो ये किसी और से लेगा। और इस स्थिति में जब ऑक्सीजन इस बंध के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करेगा तो H plus आसानी से मुक्त हो जाता है। तो मैं यहाँ ये कह सकता हूँ कि COH आबंध के कार्बन की संकरण अवस्था sp2 होती है, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी विद्युत ऋणता उच्च होने के कारण, उच्च होने के कारण यह sp2 संकरित कार्बन, sp2 संकरित कार्बन सी ओ बंध के कार्बन ऑक्सीजन बंध के इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करता है, जिसके कारण ऑक्सीजन परमाणु पर इलेक्ट्रॉन घनत्व में कमी आती है। अब ऑक्सीजन की कोई इलेक्ट्रॉन खींच रहा है तो ऑक्सीजन हाइड्रोजन के खींचेगा और हाइड्रोजन आसानी से मुक्त हो जाता है। तो ऑक्सीजन परमाणु के इलेक्ट्रॉन घनत्व में कमी आती है और परिणाम स्वरूप क्या होता है, OH बंध की ध्रुवता बढ़ती है और H प्लस आयन आसानी से मुक्त हो जाता है। यानी ये कार्बन sp2 संकरित है, इस CO बंध के इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेगा तो ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन घनत्व में कमी आएगी। ऑक्सीजन को ऐसे लगेगा कमी आ रही है तो ऑक्सीजन इस बंध के इलेक्ट्रॉनों को छीन लेगा और H प्लस आसानी से निकल जाता है। तो दूसरा कारण हो जाएगा OH समूह के कार्बन की संकरण अवस्था के कारण फिनोल एसिडिक प्रकृति का होता है। अब तीसरा रीजन देखते हैं, रीजन थर्ड, फिनोल का जब आयनन होता है, इसको स्व आयनन कहते हैं अपन, बिना किसी कारण के ही आयनन करवा देते हैं एक बार को। तो अपने पास ये H प्लस अलग कर दिया और ये फिनोक्साइड आयन बन गया। ये फिनोल है अपना और इसके स्व आयनन से सेल्फ आयोनाइजेशन की अपने आप ये टूट गया तो ये बन जाता है फिनोक्साइड आयन। अब फिनोक्साइड आयन जो है उसमें और फिनोल में स्थायित्व में अंतर है। देखो ये फिनोक्साइड आयन है, इसका नेगेटिव चार्ज वलय के साथ अनुनाद में रहेगा, यहाँ नेगेटिव आ जाएगा। इस नेगेटिव को पाई बॉन्ड के रूप में भेज दिया है और पाई बॉन्ड को अगले कार्बन पे भेज दिया, फिर नेगेटिव को डबल बॉन्ड के रूप में, डबल बॉन्ड को अगले कार्बन पे भेज दो।
ये negative, double bond, double bond, ये डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन, फिर नेगेटिव को डबल बॉन्ड के रूप में, डबल बॉन्ड को अगले कार्बन पे भेज दो, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ये नेगेटिव, ये डबल बॉन्ड, फिर इस नेगेटिव को यहाँ और इसको अपनी जगह, तो ये बन जाएगा वापस ये, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड। ये तो हुई फिनोक्साइड आयन की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, फिनोक्साइड आयन की रेजोनेटिंग या अनुनादी या कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स। अब फिनोक्साइड आयन की अनुनादी संरचनाएं जो है उसमें अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर ऋणावेश है, यहाँ ऑक्सीजन पर देख रहे हो, और आवेश का पृथक्करण भी नहीं है, यानी नेगेटिव नेगेटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज यहाँ नहीं है। तो एक तो अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर ऋणावेश है और दूसरा आवेशों का पृथक्करण नहीं है। अधिक विद्युत ऋणी, अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर ऋणावेश और आवेशों का पृथक्करण नहीं है, एक ही टाइप का आवेश है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों नहीं है। तो एक तो अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर ऋणावेश है तो वो अनुनादी संरचनाएं ज़्यादा स्थायी होती है, और दूसरा आवेशों का पृथक्करण नहीं है तो वो अनुनादी संरचनाएं भी ज़्यादा स्थायी होती है। अब देखो चलते हैं फिर, अब फिनोल में देखो, फिनोल की अनुनादी संरचनाएं ये जो है इसमें अधिक विद्युत ऋणी परमाणु ऑक्सीजन है और उस पर पॉजिटिव चार्ज है और आवेशों का पृथक्करण भी मौजूद है, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव है, दोनों मौजूद होते हैं। इसलिए फिनोक्साइड आयन की तुलना में फिनोल मॉलिक्यूल जो है, फिनोल अणु कम स्थायी होता है, फिनोक्साइड आयन ज़्यादा स्थायी होता है और फिनोल कम स्थायी होता है। तो फिनोल अणु टूट कर, इसलिए देखो फिनोल अणु जो है वो टूट करके आसानी से क्या बनाएगा, फिनोक्साइड आयन बना लेगा, क्योंकि फिनोक्साइड आयन ज़्यादा स्थायी है फिनोल की बजाय। कारण क्या है कि फिनोक्साइड आयन में आवेशों का पृथक्करण नहीं है, पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं, एक ही टाइप का आवेश है, तो वो अनुनादी संरचनाएं ज़्यादा स्थायी होती है। दूसरा, फिनोक्साइड आयन के अंदर अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर ऋणावेश है, जबकि फिनोल की अनुनादी संरचनाओं में अधिक विद्युत ऋणी ऑक्सीजन पर धनावेश होता है। तो ये आयनन जो है वो आसानी से हो जाता है और फिनोल टूट करके फिनोक्साइड आयन आसानी से दे देता है। तो ये तीन कारण हो गए, एक है अनुनाद, दूसरा OH समूह के कार्बन की संकरण अवस्था, और तीसरा हो जाएगा फिनोक्साइड आयन का फिनोल की तुलना में अधिक स्थायित्व, जिसके कारण फिनोल एसिडिक नेचर का होता है, अम्लीय प्रकृति का होता है।